नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के 22 जिला सूखाग्रस्त घोषित, हर परिवार को मिलेंगे पैंतीस सौ रुपये। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में शनिवार को कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक हुई। बैठक में राज्य के 22 जिलों के 226 प्रखंडों को सूखाग्रस्त घोषित करने का निर्णय लिया गया। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों के साथ राज्य में सुखाड़ को लेकर कृषि विभाग के तैयार सूखे की आकलन रिपोर्ट पर विचार विमर्श के बाद यह महत्वपूर्ण निर्णय लिया है। राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि राज्य के चिन्हित 22 जिलों, जिसमें पूर्वी सिंहभूम एवं सिमडेगा को छोड़कर 226 प्रखंडों के प्रभावित किसान परिवारों को बड़ी राहत दी जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सूखे की स्थिति को देखते हुए 22 जिलों के 226 प्रखंड के प्रति किसान परिवार को तत्काल सूखा राहत के लिए पैंतीस सौ रुपये की राशि दी जाएगी। इन 226 प्रखंडों के सभी प्रभावित किसान परिवारों को यह राशि शीघ्र ही उपलब्ध कराई जाएगी। ऐसे में राज्य सरकार की नैतिक जिम्मेदारी है कि प्रभावित किसान परिवारों को तत्काल सूखा राहत राशि उपलब्ध कराई जाए। Ranchi स्थित मौसम केंद्र के मुताबिक Jharkhand में 30 और 31 अक्टूबर को सुबह धुंध या कोहरा छाया रहेगा। हालांकि बाद में आसमान साफ हो जाएगा। दिन में मौसम शुष्क रहेगा। राजधानी Ranchi में 30 अक्टूबर को सूर्योदय सुबह पाँच बजकर तिरपन मिनट पर होगा, जबकि सूर्यास्त का समय पाँच बजकर बारह मिनट बताया गया है। मौसम विभाग ने बताया है कि पिछले 24 घंटे के दौरान मौसम शुष्क रहा है। इस दौरान अधिकतम तापमान चाईबासा में दर्ज किया गया, जबकि न्यूनतम तापमान खूंटी का रहा है। नवंबर से सरकार आपके द्वार का दूसरा चरण। राज्य सरकार के निर्देशानुसार आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। कार्यक्रम का आयोजन दो चरणों में किया गया है। दूसरा चरण नवंबर के पहले सप्ताह से प्रारंभ होगा, जो 14 नवंबर तक चलेगा। बता दें, पहले चरण में कार्यक्रम 12 अक्टूबर से 22 अक्टूबर तक आयोजित किया गया था। कार्यक्रम के तहत जिला अंतर्गत सभी पंचायतों में शिविर आयोजित किए गए थे। इस कार्यक्रम के तहत पंचायत स्तर पर शिविरों का आयोजन किया गया। इसमें राज्य सरकार के विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं का अधिकाधिक लाभ शिविर में ही आमजनों को उपलब्ध कराया गया। शिविरों के माध्यम से सरकारी योजनाओं की जानकारी आमजन तक पहुंचाने की विशेष व्यवस्था की गई थी। सीबीएसई बोर्ड दसवीं बारहवीं प्रैक्टिकल परीक्षा एक जनवरी से। सीबीएसई बोर्ड की दसवीं और बारहवीं के 2022-23 सत्र के लिए प्रैक्टिकल परीक्षा, प्रोजेक्ट वर्क और आंतरिक मूल्यांकन कार्य एक जनवरी से शुरू होंगे। सीबीएसई की ओर से स्कूलों को इस संबंध में पत्र भेज दिया गया है। पत्र में कहा गया है कि एक जनवरी से परीक्षा होनी है, जिसके लिए स्कूलों को तैयारी पूरी जल्द करनी है। प्रायोगिक परीक्षा में दस छात्रों का ग्रुप बनाया जाएगा। हर ग्रुप के लिए एक्सटर्नल और इंटरनल अलग अलग होंगे। प्रायोगिक परीक्षा लेते हुए ग्रुप की फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी की जाएगी। परीक्षा समाप्त होने के बाद उसे सीबीएसई की वेबसाइट पर अपलोड भी किया जाएगा।
स्कूलों को यह काम हर दिन करना है। बोर्ड ने पहले ही स्पष्ट कर दिया है कि पूर्व की भांति इस वर्ष एक टर्म में ही सौ फीसदी सिलेबस की परीक्षा ली जाएगी। थ्योरी पेपर फरवरी मार्च में होंगे। इसके लिए जल्द ही डेट शीट जारी कर दी जाएगी। Jharkhand बोर्ड आठवीं से बारहवीं तक का बनेगा क्वेश्चन बैंक। राज्य के आठवीं से बारहवीं तक के छात्र छात्राओं के मॉडल प्रश्न पत्र के साथ साथ क्वेश्चन बैंक भी मिलेगा। इसमें सभी विषयों के सभी चैप्टर से होने वाले ऑब्जेक्टिव व सब्जेक्टिव सवाल होंगे। इसके आधार पर छात्र छात्रा तैयारी कर सकेंगे। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार ने इसके लिए Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद को क्वेश्चन बैंक तैयार करने का निर्देश दिया है। बता दें, यह क्वेश्चन बैंक आठवीं से बारहवीं तक के हर क्लास का अलग अलग होगा। इसमें क्लासवार सभी विषय के चैप्टर शामिल होंगे। हर चैप्टर से बनने वाले ऑब्जेक्टिव प्रश्न और सब्जेक्टिव प्रश्न को इसमें विस्तार से रखा जाएगा। इसी आधार पर आठवीं से बारहवीं तक के मॉडल प्रश्न पत्र भी तैयार किए जाएंगे। इसे छात्र छात्रा सॉल्वर कर परीक्षा की तैयारी कर सकेंगे। क्वेश्चन बैंक में सिर्फ प्रश्न रहेंगे, जिसके उत्तर छात्र छात्राओं को खुद ढूंढ कर करना होगा। छठ पूजा में राशन दुकानों से नहीं मिली लाभुकों को चीनी। Jharkhand के खाद्य आपूर्ति एवं वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने जन वितरण प्रणाली की दुकानों से लाभुकों को दीपावली से पहले ही चावल और गेहूं के साथ साथ चीनी भी उपलब्ध कराने का दावा किया था, ताकि कार्डधारियों का त्यौहार भी मिठास भरी हो। लेकिन अफसोस यह कि राजधानी में दीपावली चीनी के बिना फीकी रहने के बाद छठ तक भी ज़्यादातर कार्डधारियों को चीनी उपलब्ध नहीं कराया जा सका। हरमू भाजपा कार्यालय के पीछे के एक जन वितरण प्रणाली की दुकान पर चावल गेहूं लेने आई बीसी को 35 किलो अनाज तो मिला, लेकिन तीन किलो चीनी नहीं मिली। बीसी कहती है कि जो डीलर देगा वही लेंगे। एक साल से चीनी नहीं मिला है, अब मिलने की उम्मीद भी नहीं है। पंद्रह लाख रुपए साठ मिनट में दोगुना का लालच देकर मारी गोली। Ranchi पुलिस ने मेन रोड Ranchi स्थित मंगल प्लाईवुड में कारोबारी सौरभ को गोली मारने के आरोप में तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है। इनमें चंदन दास, अमन कुमार और बदुल नमी शामिल हैं। चंदन दास और अमन कुमार की गिरफ्तारी पश्चिम बंगाल से हुई है, वहीं अब्दुल नमी की गिरफ्तारी Ranchi से ही हुई है। तीनों अपराधियों ने इक्कीस अक्टूबर को कारोबारी को गोली मार दी थी। इनको पकड़ने के लिए एसआईटी का गठन किया गया था। बता दें, Ranchi के एसएसपी किशोर कौशल ने बताया है कि मंगल प्लाईवुड के मालिक संजय चौधरी और अपराधी अमन कुमार में पहले से दोस्ती थी। अमन कुमार ने संजय चौधरी से कहा था कि वह उसे पंद्रह लाख रुपए देगा तो आधा घंटा के अंदर उसका पैसा दोगुना हो जाएगा। घटना के दिन तीनों अपराधी विष्णु गली में मौजूद थे। तीनों अपराधियों ने रास्ते में ही पैसा लूटने की योजना बनाई थी।
खरना पूजा के साथ 36 घंटे का निर्जला छठ व्रत शुरू। खरना के साथ 36 घंटे का निर्जला छठ व्रत शुरू हो गया है। छठ महापर्व के तीसरे दिन रविवार 30 अक्टूबर को छठ व्रती भगवान भास्कर को अर्घ देंगे। शनिवार को दिन भर उपवास रखने के बाद शाम में खरना का अनुष्ठान किया गया। व्रती ने भगवान की पूजा अर्चना कर सभी के लिए मंगल कामना की और प्रसाद ग्रहण किया। इसके बाद प्रसाद का वितरण भी किया गया। बता दें, इसी के साथ छठ व्रतियों का 36 घंटे का निर्जला व्रत शुरू हो गया है। रविवार को सूर्योदय के बाद भगवान की पूजा अर्चना करके लोकगीत के बीच प्रसाद बनाने की तैयारी शुरू हो जाएगी। इस बार रविवार को छठ पड़ रहा है, इसलिए इसकी महत्ता और काफ़ी बढ़ गई है। रविवार को भगवान सूर्य की पूजा का दिन माना गया है। वर्षों बाद ऐसा संयोग है कि छठ महापर्व रविवार को पड़ रहा है। कोयलांचल की ढोरी माता के वार्षिक उत्सव पर भव्य शोभा यात्रा। कोयलांचल के जारंगडीह स्थित ढोरी माता तीर्थालय आस्था का प्रमुख केंद्र है। यहाँ देश के विभिन्न भागों से सभी धर्म व जाति के लोग आते हैं। यहाँ आने वाले भक्तों में यह अटूट विश्वास है कि माता सबकी मुराद पूरा करती है। बता दें, कोयलांचल के श्रमिकों का माता पर अटूट विश्वास है। श्रमिकों का मानना है कि ढोरी माता कोयला श्रमिकों को अपनी सुरक्षा प्रदान करती है। प्रत्येक वर्ष अक्टूबर माह के अंतिम शनिवार तथा रविवार को यहाँ वार्षिक उत्सव मनाया जाता है। शनिवार को भव्य शोभा यात्रा निकाली गई। वार्षिकोत्सव में भाग लेने के लिए Jharkhand, बिहार, बंगाल, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, चेन्नई, बेंगलुरु, केरल, उत्तर प्रदेश सहित कई राज्यों से बड़ी संख्या में श्रद्धालु पहुँचे हैं। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना ने छठ से पहले घाट पर लगाया झाड़ू। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने छठ पूजा से पहले जमशेदपुर में झाड़ू लगाकर छठ घाट की सफाई की। वह पूर्वी सिंहभूम के जिला मुख्यालय जमशेदपुर के जमशेदपुर पश्चिमी विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं। शुक्रवार को मानगो के पंप हाउस छठ घाट का निरीक्षण करने पहुँचे मंत्री श्री गुप्ता ने घाट पर झाड़ू लगा रही महिला सफाई कर्मी से झाड़ू लेकर खुद घाट की साफ सफाई की। तीस लाख किसानों को सुखाड़ का मिलेगा लाभ। मुख्यमंत्री ने अधिकारियों के साथ राज्य में सुखाड़ को लेकर कृषि विभाग द्वारा तैयार की गई सूखे की आकलन रिपोर्ट पर विचार विमर्श करते हुए महत्वपूर्ण निर्णय लिए। मुख्यमंत्री ने कृषि विभाग द्वारा तैयार की गई आकलन रिपोर्ट पर गंभीरता से विचार करते हुए राज्य के चिन्हित 22 जिलों के 226 प्रखंडों के प्रभावित किसान परिवारों को बड़ी राहत देने की घोषणा की। मुख्यमंत्री ने कहा है कि सूखे की स्थिति को देखते हुए 22 जिलों के 226 प्रखंडों के प्रति किसान परिवार को तत्काल सूखा राहत हेतु पैंतीस सौ रुपये राशि दी जाए। इन 226 प्रखंडों के सभी प्रभावित किसान परिवारों को यह राशि शीघ्र उपलब्ध कराई जाएगी। राज्य के लगभग 30 लाख से अधिक किसान परिवारों को इसका लाभ मिलेगा।
कोडरमा विधायक नीरा यादव कर रही महापर्व छठ। लोक आस्था का महापर्व छठ को लेकर शनिवार को खरना संपन्न हुआ। इसके साथ ही छठ व्रतियों का 36 घंटे का निर्जला उपवास शुरू हो गया है। रविवार को डूबते सूरज को अर्घ देने के बाद छठ व्रती सोमवार की सुबह उदयमान भगवान भास्कर को अर्घ देकर पारण करेंगी। खरना को लेकर जिला मुख्यालय और आसपास के क्षेत्रों में काफी चहल पहल देखी गई है। श्रद्धालु महिला, पुरुष और बच्चे छठ व्रतियों के आवास पर शाम को पहुँचे और खरना का प्रसाद ग्रहण किया। बता दें, कोडरमा विधायक डॉक्टर नीरा यादव ने पूजा अर्चना कर खरना का प्रसाद ग्रहण किया है। कार्तिक उरांव की अंठानवीं जयंती पर बाबूलाल ने कहा, सपनों को पूरा करने के लिए करें चिंतन। कार्तिक उरांव की अंठानवीं जयंती के अवसर पर गुमला के करौंदा लीटा टोली में शनिवार को जयंती समारोह का आयोजन किया गया। मुख्य अतिथि पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी, छत्तीसगढ़ राज्य के जशपुर विधायक विनय भगत, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद के राज्य संयोजक डॉक्टर अरुण उरांव, सिन्नी टोप्पो जिला अध्यक्ष किरण माला बाड़ा, भाजपा जिला अध्यक्ष अनूप चंद्र अधिकारी सहित अन्य ने संयुक्त रूप से कार्यक्रम का उद्घाटन किया। बाबूलाल मरांडी ने कहा कि कार्तिक उरांव आदिवासी समाज के जमीनी नेता थे। वे अपने लोगों से दुख दर्द समझते थे। आज भी उनका सपना अधूरा है। उनके सपने को कैसे पूरा करना है, यह हम सबको चिंतन करने की जरूरत है। लोहरदगा में अधेड़ विधवा महिला की दुष्कर्म के बाद हत्या। लोहरदगा के कुड्डू थाना क्षेत्र की सलगी पंचायत में एक अधेड़ विधवा महिला के दुष्कर्म के बाद हत्या करने का सनसनीखेज मामला सामने आया है। पुलिस को जैसे ही सूचना मिली, पुलिस मौके पर पहुँची और शव को कब्जा में कर लिया है। पुलिस की माने तो पोस्टमार्टम के बाद पूरे मामले का खुलासा हो सकेगा। पुलिस जांच में जुटी है। आपको बता दें, मृतका के पुत्र ने कुड्डू थाना में लिखित आवेदन देकर दुष्कर्म के बाद हत्या करने का आरोप लगाया है। गुमला में दो नाबालिग लड़कियों से दुष्कर्म। गुमला जिले के रायडीह थाना क्षेत्र में एक ही स्थान पर मात्र 30 मीटर की दूरी पर दो नाबालिग आदिवासी लड़कियों के साथ दुष्कर्म का मामला प्रकाश में आया है। इसमें एक लड़की से सामूहिक दुष्कर्म हुआ है। दोनों पीड़िता की उम्र करीब सत्रह वर्ष है। पहली घटना में सत्रह वर्षीय नाबालिका के साथ तीन लोगों द्वारा सामूहिक दुष्कर्म किया गया। वहीं घटना की जानकारी तब हुई जब पीड़िता व उनके पिता थाना पहुँचे और आवेदन देते हुए तीनों आरोपियों के विरुद्ध नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई। आरोपियों के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज होते ही पुलिस ने छापेमारी कर तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। कोलकाता व्यवसायी अमित अग्रवाल का बुरा हाल। कोलकाता व्यवसायी अमित अग्रवाल ने जेल की बजाय घर से खाना मंगाने की छूट देने की मांग की है। इसके लिए उन्होंने अपने अधिवक्ता शाहबाज अख्तर के माध्यम से ईडी की विशेष कोर्ट में आवेदन दाखिल किया है। सुनवाई के दौरान अधिवक्ता शाहबाज ने अदालत को बताया है कि अमित अग्रवाल की तबीयत खराब है, उनका इलाज रिम्स में चल रहा है। संभवतः उन्हें किडनी में स्टोन की शिकायत है। ऐसे में उन्हें जेल का खाना सुपाच्य नहीं है, इसलिए उन्हें घर का खाना दिए जाने की अनुमति प्रदान की जाए।
इसके अलावा उनकी ओर से अमित अग्रवाल की हिरासत अवधि नहीं बढ़ाए जाने की भी मांग की गई है। पंकज मिश्रा के चहेते दाहू यादव व सुनील यादव जाएंगे जेल। Jharkhand के संताल के क्षेत्र में एक हज़ार करोड़ के अवैध पत्थर खनन मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत अनुसंधान कर रही ईडी ने अब पंकज मिश्रा के सहयोगी दाहू यादव व सुनील यादव के विरुद्ध कोर्ट से गिरफ्तारी वारंट ले लिया है। दाहू व सुनील सगे भाई हैं। इन पर Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा के साथ मिलकर अवैध खनन, अवैध परिवहन व साहेबगंज में गंगा नदी पर अवैध तरीके से जहाज परिचालन का भी आरोप है। पूर्व में ईडी ने न सिर्फ आरोपितों के ठिकानों पर छापेमारी की थी, बल्कि उनके जहाज को भी जब्त किया था। छठ घाटों पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम। राज्य के बड़े छठ घाटों पर जिला प्रशासन की टीम के साथ राष्ट्रीय आपदा मोचन बल के जवान भी तैनात किए गए हैं। एनडीआरएफ के साथ राज्य आपदा मोचन बल के प्रशिक्षु जवानों को भी लगाया गया है ताकि किसी भी विषम परिस्थिति में तुरंत रेस्क्यू चलाया जा सके। प्रमुख डैम, नदी व तालाब जहां अत्यधिक भीड़ जुटने की संभावना बनी रहती है, वहां विशेष सुरक्षा के इंतजाम होंगे। बता दें, छठ पूजा समितियों के साथ मिलकर जिला प्रशासन व एनडीआरएफ ने खतरनाक घाटों पर बैरियर भी लगा दिया है ताकि उससे आगे कोई भी नहीं जा सके। छठ घाटों पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। Jharkhand में जिला अस्पतालों में गंभीर मरीजों के लिए दस बेड। असहनीय दर्द झेलने वाले गंभीर रोग के मरीजों के इलाज के साथ साथ उन्हें आवश्यक राहत प्रदान करने के लिए राज्य के जिला अस्पतालों में विशेष देखभाल की व्यवस्था की जाएगी। इसके लिए सदर अस्पतालों में दस दस बेड के पैलिएटिव केयर वार्ड की स्थापना की जाएगी। बता दें, पहले चरण में बारह जिलों के सदर अस्पतालों का चयन किया गया है। इनमें बोकारो, देवघर, धनबाद, गुमला, लातेहार, Ranchi, dumka, जामताड़ा, कोडरमा, पलामू, सरायकेला, खरसावां तथा पश्चिमी सिंहभूम जिला शामिल हैं। मोबाइल नहीं दिलाया तो पुलिस के बेटे ने दी जान। नया मोबाइल नहीं खरीदने से नाराज नगर थाने के सिपाही मुकीन हंसदा के तेरह वर्षीय बेटा अनुज हंसदा ने शनिवार को बंदरजोड़ी स्थित निजी आवास में फांसी लगाकर जान दे दी है। पिता के अनुरोध पर पुलिस ने बिना पोस्टमार्टम के शव को स्वजनों को सपुर्द कर दिया। अनुज कई दिन से मां से नया मोबाइल खरीदने की मांग कर रहा था। दोपहर को जब वह खाना खाने जा रहा था तभी मां से मोबाइल खरीदने के लिए बहस हुई थी। मां ने आश्वासन दिया है कि जल्द ही मोबाइल दिला दी जाएगी। यह बात अनुज को नगवार गुजरी और किचन में रस्सी के सहारे फांसी लगा ली। रघुवर दास ने कहा, भुगतने होंगे गंभीर परिणाम। सिदगोड़ा स्थित सोन मंडप परिसर में शुक्रवार रात को रघुवर व सरजू समर्थकों में हुई मारपीट के बाद माहौल गर्मा गया है। दूसरे दिन पूर्व मुख्यमंत्री व भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने सूर्य मंदिर परिसर में मंदिर कमेटी व स्थानीय लोगों के साथ बैठक की। उन्होंने कहा है कि डीसीएसपी जनता के नौकर हैं, उन्हें निष्पक्ष कार्रवाई करनी चाहिए। रघुवर ने कहा है कि जिला प्रशासन को मंदिर कमेटी भंग करने का अधिकार नहीं है, यह काम ट्रस्ट के रजिस्ट्रार का है।
हालांकि जिला प्रशासन ने मंदिर कमेटी को भंग नहीं किया है। बहरहाल बैठक के दौरान ही अनुमंडल अधिकारी धालभूम पीयूष सिन्हा व अपर जिला दंडाधिकारी नंद किशोर लाल भी वहां पहुंचे। माहौल और गर्मा गया। रघुवर समर्थक विधायक सरजू राय के समर्थक पर कार्रवाई की मांग करने लगे। गिरिडीह के डुमरी अस्पताल में बिजली के साथ गई मरीज की जान। सरकारी अस्पताल और बद इंतजामिया का देखना हो तो गिरिडीह जिले के डुमरी रेफरल अस्पताल चले जाइए। बता दें यहाँ हालात यह है कि आपातकालीन मरीजों के लिए अस्पताल में 26 ऑक्सीजन सिलेंडर तो हैं, लेकिन सब खाली हैं। ऑक्सीजन के अभाव में शुक्रवार देर रात इस अस्पताल में 55 वर्षीय टुकामन महतो की मौत हो गई है। इस अस्पताल में अचानक बिजली चले जाने पर मरीजों के लिए जनरेटर का तो इंतजाम किया गया, लेकिन उसे चलाने के लिए उसमें डीजल डलवाने की फुर्सत किसी कर्मचारी के पास नहीं थी। मृतक के परिजनों के मुताबिक 55 वर्षीय टुकामन महतो की तबीयत घर में अचानक खराब हो गई। परिजन उन्हें तत्काल डुमरी रेफरल अस्पताल ले गए। महतो की तबीयत ज़्यादा खराब होने के कारण उनको अस्पताल में भर्ती लिया गया और उनका उपचार शुरू किया गया। राष्ट्रीय एकता दिवस पर आईटीबीपी ने निकाली बाइक रैली। भारत तिब्बत सीमा पुलिस ने शनिवार को सुकुरहटू कैंप से बाइक रैली निकाली। राष्ट्रीय एकता दिवस के अवसर पर कमांडेंट अनंत नारायण दत्ता के निर्देश पर रैली निकाली गई। इसका नेतृत्व सहायक कमांडेंट आलोक कुमार भाटी ने किया। इसमें 55 बाइक पर करीब 100 जवान और अधिकारी सवार थे। रैली का उद्देश्य लोगों को राष्ट्रीय एकता को सर्वोपरि बताना था। स्थानीय लोगों से मैत्री स्थापित कर उनके बीच फल आदि का भी वितरण किया गया। खूंटी के तीरंदाजों ने राष्ट्रीय प्रतियोगिता में जीते दो स्वर्ण पदक। केंद्रीय विद्यालय खूंटी के छात्रों ने दिल्ली और फरीदाबाद में आयोजित केंद्रीय विद्यालय स्पोर्ट मीट के तीरंदाजी खेल प्रतियोगिता में पहली बार भाग लेते हुए बड़ी उपलब्धि हासिल की है। बालक और बालिका दोनों वर्गों ने भाग लेते हुए आठ युवा तीरंदाजों ने दो स्वर्ण समेत कुल पाँच पदक जीते। सभी प्रतिभागी बिरसा तीरंदाजी अकादमी खूंटी में प्रशिक्षण प्राप्त कर रहे हैं। इन आठ बच्चों की टीम में पांच बालिका और तीन बालक शामिल थे। एमजीएम अस्पतालों में मरीजों को लगाया ऑक्सीजन का खाली सिलेंडर, मरीज की मौत। जमशेदपुर के एमजीएम अस्पताल में गुरुवार रात मरीज को ऑक्सीजन का खाली सिलेंडर लगा दिया गया, जिसके कारण तड़प तड़प कर उसकी मौत हो गई। शुक्रवार सुबह परिजनों और जनप्रतिनिधियों ने डॉक्टर और कर्मचारियों पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए हंगामा किया। इसके बाद अस्पताल का अधीक्षक ने मामले की जांच के लिए मेडिकल बोर्ड का गठन किया है। मेडिकल बोर्ड में तीन डॉक्टरों को रखा गया है। शव का पोस्टमार्टम मेडिकल बोर्ड की निगरानी में होगा, साथ ही वीडियोग्राफी भी कराई जाएगी। परिजनों ने साक्षी थाना में डॉक्टर रवि समेत अन्य पर इलाज में लापरवाही का केस दर्ज कराया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.